जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे 16 सितंबर 2022 का मकर राशिफल लेकर के उपस्थित हूँ। मैं आज बताऊंगा कि 16 सितंबर का दिन आप सभी लोगों के लिए कैसा जाने वाला है, लकी रंग क्या है और लकी अंक क्या है। तो वीडियो में बने रहिएगा मित्रों। वीडियो को शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा। तो चलिए मित्रों, शुरू करते हैं 16 सितंबर 2022 का मकर राशिफल। तो मित्रों, आज 16 सितंबर का जो दिन है आप makar rashi वालों के लिए अनुकूल रहने वाला है। आज आपको कोई फ़ायदे का सौदा मिल सकता है अगर आप व्यापारी हैं तो, और आप उस सौदे को तत्काल भुना लें और अपना फ़ायदा उठा लें। आज आप makar rashi वालों का शरीर दिन भर एक्टिव रहेगा। आज आपके कार्यों में आपको सफलता मिलने के चांस हैं, लेकिन हाँ, मानसिक उलझने भी थोड़ा परेशान कर सकती हैं। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यापारी वर्ग आज लाभ फायदे में रहने वाला है। और जो लोग जॉब करते हैं, जॉब करने वालों को अपने बॉस से या अपने कॉलीग से थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अतः झूठ ना बोलें और किसी को नीचा दिखाने का प्रयास न करें अप, अप, अपने ऑफिस में, वरना समस्या हो सकती है। <clears throat> लव रिलेशनशिप की बात करें तो लव रिलेशनशिप के लिए आज का दिन अनुकूल नहीं दिखाई दे रहा है। हो सकता है किसी तीसरे व्यक्ति के कारण आप दोनों का रिलेशन खराब हो जाए, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। गृहिणियों यानी हाउसवाइफ की अगर बात करें तो हाउसवाइफ के लिए भी आज का दिन पूरी तरह अनुकूल नहीं दिख रहा है। थोड़ा मन में खीज रह सकती है जीवन साथी के व्यवहार को लेकर के या बाल बच्चों के व्यवहार को लेकर के, तो उस खीज से आपको घबराना नहीं है। जैसे ही चंद्रमा पॉजिटिव होगा आपको बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। वैवाहिक जीवन वैवाहिक लोगों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है, कोई विशेष समस्या नहीं दिख रही है। विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन थोड़ा परिश्रम से भरा हुआ है, अतः परिश्रम करने से भागे ना। अगर आप आलस्य का त्याग करके परिश्रम करते हैं तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में भी आज का दिन पूरी तरह से अनुकूल नहीं दिख रहा है। हो सकता है आज आपको पेट से संबंधित, आंखों से संबंधित या किडनी से संबंधित समस्या हो सकती है। अतः आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें और अपने सेहत का अच्छे से ध्यान रखें। आज सभी makar rashi वाले माता लक्ष्मी और हनुमान जी की आराधना करें। सुबह स्नान करने के पश्चात एक बार श्री सूक्त का पाठ करें और तीन बार हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ करें। अगर ऐसा करते हैं तो दिन अनुकूल रहने की पूरी पूरी संभावना है। आज का जो लकी रंग है वो है चॉकलेटी कलर और आज का जो लकी अंक है वो है नंबर छः। तो मित्रों, makar rashi वालों, ये रहा आज का राशिफल।
वैसे भी sade sati का दूसरा चरण चल रहा है, जिस कारण से कि आपको एंजाइटी, मानसिक अशांति, घर में कलह कलेश का सामना करते रहना पड़ रहा होगा। तो sade sati के इस दूसरे चरण में यानी कि 17 जनवरी 2023 तक आपको इसी प्रकार की स्थितियां झेलने को मिलेंगी। ये बात अलग है कि जिनकी कुंडली में शनिदेव की स्थिति बढ़िया है उन्हें ये स्थितियां हूबहू पूरी तरह से झेलने झेलनी नहीं पड़ती होंगी, लेकिन जिनकी कुंडली में शनि की स्थिति खराब है उन्हें एंजाइटी, मन में अशांति, दुविधा, उलझन, ये सब ज़्यादा झेलनी पड़ती होगी। तो आप थोड़ा धैर्य रखें और समय की प्रतीक्षा करें और किसी प्रकार का रिस्क ना लें, कोई नया काम शुरू ना करें sade sati के दूसरे चरण में, तो आप फ़ायदे में रहेंगे। और जहाँ तक हो सके मांस मदिरा का त्याग करें, जिससे कि शनिदेव और अनुकूल होंगे। कुछ लोग कहते हैं कि हम तो मांस मदिरा कभी नहीं खाते, लेकिन फिर भी हम परेशान रहते हैं। तो भैया, हो सकता है आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थितियां खराब हो, शनि की स्थिति खराब हो, आप उसकी एक बार जांच कराइए और उस अनुसार उपाय कीजिए, आपको देखिए हाथों हाथ रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, तो मैं चलता हूँ, आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते फिर से कह दूँ कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. एक आने वाले एक दो दिनों में मैं सूर्य के राशि परिवर्तन की वीडियो लेकर के आऊँगा, उसकी आप प्रतीक्षा करें। ठीक है, तो चलता हूँ मित्रों, जय शिव शंकर।